हेलो, जय हिंद। कैसे हैं आप सब लोग? इस सेशन में हम सॉल्व करेंगे मैथ्स का प्रैक्टिस सेट 48। इसका पहला क्वेश्चन है, If 25 persons can do a piece of work in 24 days, then how many persons can finish the same work in 20 days? इसके लिए एक फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, M one into D one बराबर होता है M two into D two की। यहाँ पे एम वन कितने हैं 25, डी वन कितना है 24, बराबर एम टू यहाँ पे पूछा है और डी टू हमने निकालना है। डी टू कितना है 20। अब मैं आपको बताता हूँ एग्जाम में आप स्टेप कैसे गायब करोगे, ठीक है। यहाँ से आप अपना टाइम बचा सकते हो। 5 से कटेगा 5 बार, 5 से 20 कटेगा 4 बार और 4 से 24 कटेगा 6 बार। तो पाँच छक्का तीस बराबर एम टू। तो 30 व्यक्ति जो है इस काम को 20 दिनों में पूरा करेंगे। अगला क्वेश्चन है, ये आपको फॉर्मूला यहाँ पे पूछा है, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला होता है A cube plus B cube plus three A B into A plus B, option number D. अगला क्वेश्चन है, इन अ ट्राइंगल ए 80 है, बी 90 है, तो सी की वैल्यू यहाँ पे पूछी है। कोई एक ट्राइंगल है, इसमें एंगल ए की वैल्यू है 80 डिग्री, एंगल बी की वैल्यू यहाँ पे है 90 डिग्री और एंगल सी आपसे यहाँ पे पूछा है। किसी भी ट्राइंगल में तीनों एंगल्स का सम कितना होता है, A plus B plus C बराबर कितना होता है 180 डिग्री। पहला एंगल है 90, दूसरा एंगल है 80 प्लस तीसरा एंगल सी हमें पूछा है बराबर 180। तो सी बराबर क्या होगा 180, 9 और 8 17 यानी 170, 180 माइनस 170 बराबर 10 डिग्री, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, If ratio of radius of two circles is four is to five, then find the ratio of their areas. तो यहाँ पे आप सीधा सीधा आपको पता है आर का क्या होता है एरिया में स्क्वायर, तो यहाँ पे 4 का स्क्वायर कितना होगा 16 और 5 का स्क्वायर कितना होगा 25, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बाकी इसको आप बेसिक से कर सकते हैं। पहली वाली रेडियस कितनी है 4, तो पहले वाले का एरिया क्या होगा पाई 4 का स्क्वायर, या आप ऐसे लिखिए, ठीक है। पहले वाला जो वृत्त है या सर्कल है उसका एरिया क्या होगा पाई आर स्क्वायर, दूसरे वाला जो सर्कल है उसका एरिया क्या होगा पाई, यहाँ पे आर को लीजिए capital R, capital R square, तो पाई इंटू आर की वैल्यू क्या है 4, तो 4 का स्क्वायर यानी चार चौको सोलह, यहाँ पे पाई इंटू आर का स्क्वायर यानी पाँच, पाँच पंजे पच्चीस, पाई से पाई कट गया और सोलह इस टू पच्चीस, और इसको हम लिख सकते हैं सोलह बटे पच्चीस इस रेशियो को, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए।
अगला क्वेश्चन है, इसमें आपको सिंपल इंटरेस्ट इसका निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे एस आई बराबर क्या होता है, प्रिंसिपल कितना है पाँच हज़ार, रेट कितनी है चार और टाइम कितना है, सॉरी रेट कितनी है, रेट चार नहीं है, ठीक है, ये है आपका टाइम। रेट कितनी है चार सही एक बटे दो यानी दो चौको आठ, चार सही एक बटे दो को हम क्या लिखेंगे, चार सही एक बटे दो, दो चौको आठ और एक नौ बटे दो। तो रेट यहाँ पे है नौ बटे दो इंटू टाइम कितना है चार साल, अपॉन में क्या आता है हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो कट गए, दो से एक कटेगा दो बार, तो नौ दूना अठारह, अठारह पंजे नब्बे यानी नौ सौ रुपये, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, if a sum of four fifty becomes four sorry five zero four in three years then rate of interest will be. तो यहाँ पे आप देखिए अमाउंट कितना है पाँच सौ चार रुपये, प्रिंसिपल कितना है चार सौ पचास रुपये। तो एस आई कितना मिला है इसको, एस आई मिला है पाँच सौ चार। एस आई बराबर क्या होता है अमाउंट माइनस प्रिंसिपल बराबर पाँच सौ चार माइनस चार सौ पचास बराबर कितना होगा, यहाँ पे बचेगा चार, दस में से पाँच गया पाँच, तो चौवन रुपये का इसको क्या मिला है इंटरेस्ट मिला है। और एस आई बराबर क्या होता है P into R into T upon hundred. S I कितना है चौवन बराबर होगा, प्रिंसिपल कितना है चार सौ पचास गुणा रेट कितनी है, रेट हमें यहाँ पे निकालनी है, इंटू टाइम कितना है तीन, तीन साल अपॉन में हंड्रेड। ज़ीरो से ज़ीरो कट गया, यहाँ पे आप देखिए पाँच से एक कटेगा, सॉरी नौ से एक कटेगा छः बार, नौ से एक कटेगा पाँच बार, पाँच एकम पाँच, पाँच दूना दस। अब यहाँ पे आपके पास बचा है तीन एकम तीन और तीन दूना छः, तो यहाँ पे आर, आर अपॉन टू, तो यहाँ बचा है आपका दो बराबर आर अपॉन टू, टू जाएगा वहाँ पे तो आर बराबर कितना होगा चार परसेंट, ठीक है। बाकी आप इसको अगर आपको समझ में नहीं आए हैं तो आप इसको बेसिक से भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, इसके फैक्टर आपको निकालने हैं, तो इसके फैक्टर भी एक दो बार हम निकाल चुके हैं पहले भी। तो यहाँ पे देखते हैं पाँच और एक छः और छः बारह, इसका मतलब ये तीन से कटेगा, ठीक है। तो तीन पंजे पंद्रह, तीन जीरो को जीरो, तीन जीरो को जीरो और तीन पंजे पंद्रह। फिर ये कटेगा पाँच से, पाँच एकम पाँच, पाँच जीरो को जीरो, पाँच जीरो को जीरो और पाँच एकम पाँच। अब ये पाँच से नहीं कटेगा, अब ये कटेगा सात से, सात एकम सात, यहाँ पे तीन जीरो सात चौको अट्ठाईस, सात तिया इक्कीस। अब यहाँ पे देखते हैं ये ग्यारह से कटेगा, ग्यारह एकम ग्यारह, यहाँ पे तीन तीन यानी तैंतीस, ग्यारह तिया तैंतीस, तेरह एकम तेरह। तो पाँच तीन पाँच सात ग्यारह तेरह, तीन पाँच सात ग्यारह तेरह, ऑप्शन नंबर बी।
अगला क्वेश्चन है, if the radii of two cylinders are in the ratio of three is to two and their heights in ratio four is to three, then the ratio of their volumes. दो सिलेंडर हैं, ठीक है, दोबारा से बनाते हैं। दो आपके पास सिलेंडर दे रखे हैं, ठीक है। यहाँ पे जो इसकी जो इसकी जो रेडियस है, इसकी जो रेडी है वो क्या है, तीन, और इसकी क्या है, एक दूसरा सिलेंडर है, इसकी रेडियस कितनी है, इसकी रेडियस है दो। इनकी रेडियस का अनुपात क्या है, तीन इस टू दो, यानी इसकी तीन होगी और इसकी दो होगी। और इनकी हाइट का अनुपात क्या है, इसकी हाइट है चार और इसकी क्या है, तीन है। इसने पूछा है इनके वॉल्यूम्स का रेशियो कितना होगा। अगर आपको चीज़ें पता हैं तो आप इसको सीधा सीधा भी सॉल्व कर सकते हैं। रेडियस का क्या होता है, स्क्वायर, तो यहाँ पे आएगा तीन तीन नौ, और हाइट कितनी है चार, यहाँ पे आएगा चार, और यहाँ पे होता है पाई, ठीक है। रेशियो निकालना है तो दूसरे वाले का आएगा रेडियस का स्क्वायर, यानी दो गुणा दो, दो गुणा दो इंटू हाइट कितना है, हाइट कितनी है तीन, और यहाँ पे आएगा हाइट है तीन और यहाँ पे पाई, पाई से पाई कट जाएगा, तीन से तीन कट गया, चार से ये चार कट गया, यहाँ पे क्या आएगा तीन is to one, option number B. बाकी आप इसको देखिए यहाँ पे बेसिक से, इसका वॉल्यूम क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच, और इसका वॉल्यूम भी क्या है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। यहाँ पे आर की वैल्यू कितनी है तीन, तो पाई तीन का स्क्वायर यानी तीन गुणा तीन, और यहाँ पे क्या है एच मतलब फोर बराबर होगा पाई इंटू यहाँ पे आर कितना है दो, दो गुणा दो इंटू एच कितना है तीन। अब जब भी रेशो में कोई रेशो में दो नंबर होते हैं और वो कट रहे होते हैं तो इनको हम काट लेते हैं, ठीक है। पाई से पाई कट गया, तीन से तीन कट गया, यहाँ पे आप देखिए दो दूना चार, तो चार से चार भी कट गया, यहाँ बचा है तीन, यहाँ बचेगा एक, तो तीन अनुपात एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, Raghu weaves 25 baskets in 35 days, in how many days will he weave 10 baskets. 25 basket ये बनाता है कितने दिन में, 35 दिन में। एक बास्केट बनाएगा कितने दिन में, पैंतीस बटे पच्चीस, यानी पाँच से कटेगा सात बार, पाँच से पाँच बार, सात बटे पाँच दिन में, ठीक है। इसने पूछा है 110 बास्केट्स कितने दिन में बनाएगा, तो 110 बा-, बास्केट बनाएगा, 110 गुणा एक दिन में कितना बनाता है सात बटे पाँच, तो पाँच से कटेगा बाईस बार, और बाईस गुणा सात कितना होगा एक सौ चौवन दिन में, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, The age of Pooja's father is four times that of Pooja. Five years ago her father's age was nine times of her age. Find the present age of both. इन दोनों की प्रेजेंट एज यहाँ पे निकालनी है। तो यहाँ पे लीजिए पूजा को और यहाँ पे उसके फादर को। The age of Pooja's father is four times that of Pooja. जो पूजा की एज है उसका चार गुना किसकी एज है, उसके फादर की एज है। मान लीजिए पूजा की एज कितनी है, एक्स है, तो उसके फादर की एज कितनी होगी, चार एक्स, ठीक है। आगे ये कहता है पाँच साल पहले, five year ago, five year ago, यहाँ पे इसने लिखा है फाइव ईयर एगो अगर हम निकालें तो इसकी एज क्या होगी, एक्स माइनस फाइव, और इसकी क्या होगी, फोर एक्स माइनस फाइव। इनमें से हम पाँच पाँच साल कम कर देंगे। पाँच साल पहले her father's age was nine times of her age, उसके जो पापा की आयु है उसकी आयु का नौ गुना हो जाती है, ठीक है। तो इसके साथ हम नौ से इंटू कर देंगे, नौ गुणा एक्स बराबर नौ एक्स माइनस नौ पंजे पैंतालीस बराबर होगा चार एक्स माइनस पाँच। अब इस चार को लेके जाएंगे यहाँ पे, नौ एक्स माइनस चार एक्स बराबर यहाँ पे है माइनस पाँच प्लस का क्या होगा, ये जाएगा इधर पैंतालीस प्लस का, तो यहाँ बचेगा पाँच एक्स, यहाँ बचेगा आपका पैंतालीस में से पाँच गया चालीस, तो एक्स बराबर कितना आएगा चालीस बट्टे पाँच यानी आठ। तो पूजा की आयु कितनी आई है आठ, और एक्स की वैल्यू कितनी है आठ, तो चार गुणा आठ बराबर कितना होगा बत्तीस। उसके फादर की आयु क्या होगी बत्तीस। ये था प्रैक्टिस सेट अड़तालीस। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। चलिए साइनिंग आउट।